Goldilocks और तीन भालु ये कहानी लेकर आज मैं अम्मू अम्मू एन्युचैनल पर आप सब को सुनाने आई हूँ हर बार की तरह सुंदर प्यारी रोचक और शिक्षा प्रत कहानी गोल्डिलोक्स और तीन भालू एक बार की बात है एक जंगल था उस जंगल के बीच ओ बीच एक प्यारा सा घर था उस घर में तीन भालू रहते थे पापा भालू, ममा भालू और नना भालू एक दिन सुबह ममा भालू ने बड़ा बरतन भर कर सूप बनाया सूप बहुत पोष्टिक होता है बच्चों आप लोग पिया करो लेकिन आह सूप बहुत गरम था जब तक सूप ठंडा हो रहा है चलो हम लोग घुम कर आते हैं थोड़ी ताजी हवा का सेवन करते हैं पापा भालू ने सुझाब दिया अब खुली हवा में घुमना भी बड़ा ही स्वास्तवर्दक होता है इसी बीच एक नन्नी लड़की टेलते टेलते तीन भालू के घर पहुची उसके बाल इतने सुनेरे और घुमराले थी कि सब लोग उसे गोल्डी लॉक्स यानि सुनेरे बालो वाली कहकर बुलाते थे उसने खिरकी से जाका उस घर में कोई न था दर्वाजे पताला भी नहीं लगा था चुप चाप वो घर के अंदर आ गई अंदर आकर तीन आराम कुरसियां देखी पहले उसने पापा भालू की बड़ी आराम कुरसी पर बैठने की कोशिश की बड़ी उची कुरसी थी अरे मैं तो इस पे चड़ी नहीं पा रही हूँ कहकर वो दूसरी कुरसी पर बैठी ममा भालू की अरे ये तो बहुती मुलायम है मैं तो धसी जा रही हूँ ऐसा कहकर उतर कर वो नन्य भालू की कुर्सी पर बेटी, नन्य भालू की बड़ी ही आराम कुर्सी थी, ये तो बड़ी ही मजेदार है, लेकिन ऐसा बोलते ही करक एक आवाज हुई और आराम कुर्सी का पाया तूटा, और नन्य भालू की आराम कुर्सी तूट गई, गूल्डी लॉक्स धम से जम नमकीन है फिर उसने मम्मा भालू का सूप चखा छी यह तो बहुत मीठा है मैं नहीं पीऊंगी से अंत में उसने नन्य भालू का सूप चखा वाह क्या स्वादिष्ट बिलकुल मेरी पसंद वाला एक सांस में पूरा सूप गटक गई पेट भर गया और फिर तीनों भालू के कमरे में पूची जाकर वहाँ पर देखा तीन बिस्तर हैं बड़े बिस्तर पर लेटने की कोशिश की पापा भालू का बिस्तर था यह तो बहुत उचा है मैं चड़ नहीं पा रही हूँ फिर वो ममा भालू के बिस्तर पर लेटी अरे यह तो बहुत ही बेकार और सक्त है फिर वो पहुची छोटे से प्यारे से नन्ने भालू के नन्ने बिस्तर पर वाह यह तो कितना आराम दायक नरम और गुदगुदा है लेटते ही उसकी आँख लग गई ठकी थी, सूप पी कर पेट भर गया, गुद गुदे बिस्तर पर नीद आ गई, लॉटने पर तिनो भालू उने देखा, उनके सूप को जरूर किसी ने छुआ था, किसी ने मेरा सूप चखा है, पापा भालू जोर से गर से, मेरा सूप भी किसी ने चखा है, ममा भालू चिल मेरा सूप तो किसी ने पूरा पी लिया फिर उनोंने आराम कुर्सियों को देखा कोई मेरी आराम कुर्सी पर भी कोई बैठा मम्मा भालु चिला मेरी आराम कुसी तो किसी ने तोड़ ही दी नन्य भालू ने रोते हुए कहा तीनों अपने कमरे में पहुचे तो देखा उनके बिस्तर को भी किसी ने छुआ था कोई मेरे बिस्तर पर लेटना चाहता था पापा भालू बोले कोई मेरे बिस्तर पर भी लेटने की कोशिश कर रहा था ममा भालू चिल लाई नन्य भालू ने का अरे कोरी तो मेरे बिस्तर पर लेटा है आकर देखो ये नन्य लड़की कौन है नन्य भालू की नन्य सी आवाज सुनकर गोल्डी लॉक्स जाग गई तीन तीन भालू को अपनी और घूरते देखकर इतना डर गई कि चीक मारकर बिस्तर से कूदी सीधे खिड़की से रास्त के रास्ते छलांग लगाकर ऐसा तेज भागी कि दोबारा फिर वो कभी वा नजर नहीं आई तीनों भालू चिलाते रह गए रुको रुको हम लोग कोई नुकसान नहीं करेंगे तुम कौन हो लेकिन गोल्डी लॉक्स ने तो पीछे पलट कर देखा ही नहीं कहानी कैसी लगी अच्छी ना तो कमेंट सेक्शन में लिग कर बताईए लाइक शेर सब्सक्राइब करिए बे